සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මදට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
एक बार जब team22 YouTube चैनल पर वीडियो बनाना शुरू किया, ब्लंट वीडियो, बिल्कुल खुरदरा, ऐसा वीडियो जो जितने भी अम्बेडकरवादी और जो buddhist लोग हैं उनके आर पार निकल जाए और सोचने पे मजबूर कर दे कि वो अम्बेडकरवादी हैं, वो buddhist हैं या नहीं हैं। टाइटल भी बड़े गजब के, Ambedkar के गद्दार, डॉक्टर Ambedkar के दुश्मन, बुद्ध के गद्दार, बुद्ध के दुश्मन। तो उन वीडियोस की प्रतिक्रिया आने लगी और ये पता चलने लगा कि इसमें कौन लोग हैं जो अम्बेडकरवाद को अच्छी तरह समझे या बुद्धवाद को अच्छी तरह जाने या प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो बहुत सारे लोग, लोगों के दिलों में वो आर पार हो गई। बहुत चलती हैं वो वीडियो, फेसबुक पे भी चलती हैं, यूट्यूब पे भी चलती हैं, लोग बहुत शेयर करते हैं, लगभग 10 से 15 हजार लोग शेयर करते हैं हर महीने, अब ज्यादा कर रहे हैं। तो एक बहुत बड़ा अफसर मेरा कहीं से फोन नंबर, मैं फोन नंबर देता नहीं क्योंकि फोन नंबर अगर सार्वजनिक कर दें तो फिर वीडियो नहीं बन सकती, फिर तो बात ही होंगी। वो कहीं से ढूंढ ढांड के नंबर और मुझसे मिलने घर आया, बहुत बड़ा अफसर, बड़ी सारी उससे बातें हुई। फिर उसने जेब से एक बहुत बड़ा प्लान निकाला। उसने कहा देखो ये प्लान है, इस तरह से हम सोसाइटी पे बात कर सकते हैं, इस तरह से हम लाभ ले सकते हैं, इस तरह से हम बाबा साहब का मिशन पूरा कर सकते हैं, इस तरह से जो आप के दिल में जो आग लगी हुई है इस तरह से हम इसको ठीक कर सकते हैं, ठीक कर सकते हैं। उसने सारी बातें, सब प्लान मेरे को बताया। चाय नाश्ता हुआ, फिर मैंने उसको एक फाइल दी उठा के, और फाइल में मैंने उसको बड़े सारे प्लान दिखाए। मैंने कहा भाई इसमें फाइल में बहुत सारे प्लान हैं जो पिछले 20-25 साल से मैं अकेला ही बना रहा हूं, इनमें से जो आपको अच्छा लगे आप देख लो, आपके प्लान से कोई ना कोई मैच कर जाएगा। वो मेरी शक्ल को देख देखने लगा। मैंने कहा यहाँ हर आदमी के पास में बंडल भर के प्लान है, बोरी भर के प्लान है, और जब तक मैं नहीं समझा कि ये सिस्टम जो बाबा साहब ने क्या दिया है, बुद्ध ने क्या दिया है, जब तक मैंने धम्म को नहीं पढ़ा, धम्म को नहीं जाना, तब तक मैं भी बुद्ध का पूरी तरह से भक्त था, अनुयायी नहीं था। मेरी समझ में नहीं आया कि बुद्ध ने क्या कहा, और मैं भी बाबा साहब Ambedkar का बहुत जोर जोर से जयकारा लगाता था, इतना कि मेरा गला पूरा पूरा नसें बाहर निकल जाती थी, और उसकी वीडियो बनी हुई है जो मैंने जयकारे लगाता था, और उससे बात नहीं बनती।
यहाँ जो छगेंद्र कुमार अभी आए, छगेंद्र कुमार ने कहा कि सत्येंद्र नाथ चौधरी जो कह रहे हैं वो ठीक कह रहे हैं। सत्येंद्र नाथ चौधरी मुझे 2005-6 में मिले थे Ambedkar भवन पे, टोपी लगा रखी थी, सीधे साधे व्यक्ति थे, अब तो बूढ़े हो गए काफी। मैंने उनके दिल में एक आग देखी, जो आदमी Ambedkar भवन आता है, अकेला आता है, अमेरिका से आता है, पैसा खर्च करता है, वो कुछ क्रांति के लिए ढूंढता हुआ, कोई सूत्र ढूंढता हुआ आता है कि कहीं कोई बदलाव आ जाए, कहीं कोई क्रांति आ जाए, उसके दर्द होता है दिल में। बेशक वो बाहर चला गया है, बेशक उसके पार बा-, बाहर वहाँ अच्छी अपॉर्चुनिटी है, वो रोटी खा रहा है, छत है, इज्जत है, सारी बातें हैं, और सबसे बड़ी बात यह कि समानता है। फिर भी उसको ये रहता है कि मेरे देश में मैं वहाँ कुछ कर सकूं, बाबा साहब का कुछ कर सकूं, ये आग उसके दिल में रहती है, इसलिए वो बार बार भगता है, बार बार आता है। ऐसे ही जो डॉक्टर कोकपाल हैं, जिनको दीपांकर बोलते हैं, वो तो मेरे पड़ोसी हैं, मेरे फादर से मिला करते थे, वो भी Ambedkar भवन पे एक बार मुझे मिले और वहाँ भिक्खुओं को कुछ दान वान दे रहे थे और उन्होंने शायद चुनाव वुनाव लड़ने की कुछ तैयारी व्यारी भी की थी, तो उनका भी एक दर्द है। तो सत्येंद्रनाथ चौधरी जी जो हैं सर, उनका जो प्रश्न है कि यहाँ कुछ होना चाहिए, कुछ करना चाहिए, उसी प्रश्न को छगेंद्र कुमार जी ने आगे बढ़ाया और साथ में ये भी कह दिया कि तिरानवे में मैंने हिंदू धर्म छोड़ दिया। भाई ऐसे हिंदू धर्म छोड़ने वालों के लिए मैं एक प्रश्न रहता है कि भाई आपने हिंदू धर्म अडॉप्ट कब किया था, उसकी डेट है कोई? कि जितने भी लोग छोड़ने वाले हैं वो जरा मुझे कोई डेट ला के दे कि कब अडॉप्ट किया था। अगर कोई एक डेट बता दे, एक डेट बता दे, मैं सामाजिक काम करना छोड़ दूंगा। कोई डेट नहीं बता सकता कि कब किसने हिंदू धर्म अडॉप्ट, खा मैं खाई अडॉप्ट किया नहीं कि हमने छोड़ दिया। अरे जो अडॉप्ट नहीं किया उसको छोड़ोगे कैसे? छोड़ोगे जब ना, जब अडॉप्ट है। छोड़ने की प्रक्रिया पता है, अडॉप्ट करने की डेट भी नहीं पता है। अडॉप्ट करने का तो प्रोसेस भी नहीं है किसी के पास में। कोई मेरे को प्रोसेस बता दे। अच्छा, सारी किताबें पढ़ लो, सारे पुराण पढ़ लो, सारा धर्म पढ़ लो, सारा जितने भी लिटरेचर है, जितना भी कोई इतिहासकार है दुनिया का, भारत का, जो अपने आप को बड़े से बड़ा कहता है, वो बता दे मुझे कि इसकी अडॉप्टेशन कैसे हुई और किसने की और कब की। हवाई बातों को बाबा साहब साफ साफ कह के गए, ये हवाई बातें हैं, हवाई बातों का कोई सिर पैर नहीं होता, कोई इतिहास नहीं होता, कोई किताब नहीं लिखा होता। खामे का स्टाम्प लगा रहे हैं, हमने तिरानवे में छोड़ा। अरे तिरानवे में तूने छोड़ा है भाई, तो तूने कभी अडॉप्ट किया होगा। खामे का छोड़ा, जब अडॉप्ट नहीं किया तो छोड़ा। ऐसे ऐसे बुद्धिजीवी हमारे हैं, सोच नहीं, सोचने का काम नहीं करते। किताबें पढ़ पढ़ के पढ़ पढ़ के पीएचडी पे पीएचडी लगा दी। बाबा साहब से कंपटीशन चल रहा है, बाबा साहब की सोलह डिग्री है तो मेरी एक सौ साठ होनी चाहिए। अरे खाक साठ होनी चाहिए। सोचने का काम कर लो, एक डिग्री की जरूरत नहीं है, सीख लो, सोचने का काम कर लो। तो सोचो, ऐसा बोलो जिससे खुद की हार ना हो। खुद ही हार रहे हो, खुद ही कह रहे हो कि हमने छोड़ा तो अडॉप्ट कब किया, तो सामने वाला कह देगा अरे तू तो पुराना है, तू तो जानता है। अरे काहे के पुराने हम, कोई अडॉप्टेशन का डेट नहीं, कोई हमारा कल्चर नहीं, कोई सोसाइटी नहीं, कोई नाम नहीं, कोई धाम नहीं, हमारे हिस्ट्री में कहीं कुछ नहीं, हमारे समण संघ में कुछ नहीं, हमारे समण जितनी भी संस्कृति है, संस्कृति है, कल्चर है, उसमें कुछ नहीं। खैर फिर भी लोगों को सोचना चाहिए। इसलिए हम समण संघ में नई नई सोच देने के लिए बाध्य हैं। और ये सोच का कोई पैसा नहीं लगता, जैसे समण संघ में आने का कोई पैसा नहीं लगता।
तो वो जो व्यक्ति मेरे पास आए, मैंने उनसे प्रश्न किया पलटकर, भाई आप मेरे पास किस लिए आए हो? मेरे में क्या देखा आपने? मैं तो एक सीधा सा यूट्यूबर हूँ, वीडियो बनाता हूँ, और आप यहाँ इतना बड़ा इतना बड़ा आपका स्टेटस है, आप गली मोहल्ले में ढूंढते हुए मेरे घर आ गए और मेरे घर की गंदी संदी चाय पी रहे हो, आप फाइव स्टार होटल के लोग रहने वाले, आपके आगे पीछे इतने नौकर चाकर गाड़ी रहती है, आपका सोफर खड़ा हुआ है, आपके पीछे एस्कॉर्ट खड़ी हुई है और आप यहाँ आगे ढूंढ ढूंढते। तो उसने कहा कि आप में जो बताने की क्षमता है और जो आप मीटिंग्स लगा रहे हो वो मैंने सारी नोट की हैं, देखी हैं, और ये जो प्लान है ये प्लान तभी सक्सेसफुल होते हैं जब इसके लिए लोग चाहिए। तो मुझे हँसी आ गई। मैंने कहा जब आप इस बात को मानते हो कि लोग चाहिए तो पहला काम कौन सा है? आप मुझे बताओ कि first, what is the first work, पहला काम कौन सा करना चाहिए हमें? तो उसने मेरी शकल को देखा और वो समझ गया कि जो मैं बोल रहा हूँ। तो उसने कहा आप ठीक कहते हो, ये बात मैंने सोची नहीं कि पहला काम तो हमारा लोगों को इकट्ठा करना है, प्लान बनाना नहीं है। मैंने कहा इसीलिए जो फाइल मैंने दी है इस पर धूल चढ़ रही है, इसको मैं उठाता नहीं, क्योंकि हजारों लोगों के लाखों प्लान हैं, वो नहीं चलते। जो प्लान बनाते हैं, जो प्लान जेब में रख के घूमते हैं, जो प्लान दिमाग में रख के घूमते हैं, या जो ऐसे लोगों को ढूंढते हैं कि कोई प्लान पूरा कर दे, या लोगों से ये कहते हैं कि कोई ऐसा प्लान करो, कोई काम करो, उससे बात नहीं बन रही। यहाँ जो उनतीस लाख संगठन है जिसमें चार लाख एक्टिवेट हैं, उन सबने पहले प्लान बनाए हैं। और कहाँ बनाए हैं? सबने प्लान बैठ के टॉयलेट में बनाए हैं, क्योंकि टॉयलेट में आराम से बैठते हैं। वैसे घर में बीवी नहीं बैठने देती, बच्चे नहीं बैठने देते, घर भी छोटे छोटे हमारे लोगों के, टॉयलेट में बैठ कर प्लान बनाते हैं, टॉयलेट कम करते हैं और फिर वहाँ से प्लान आके कागज पर लिखते हैं पूरा पूरा, फिर सोचते हैं कि आज हमने क्रांति कर दी, बस अब हमारे पास प्लान आ गया। और अगले दिन फिर वो पेपर टॉयलेट में चला जाता है, फिर नया प्लान आ जाता है। ये सारे टॉयलेट प्लान हैं जितने भी हैं, ये एक भी कामयाब होने वाला नहीं है, ये सब बदबूदार प्लान है। इसलिए जब ये देखा धम्म में और ये पाया कि भाई बुद्ध ने तो कोई प्लान बनाया नहीं, बुद्ध ने कोई स्ट्रेटजी नहीं बनाई और बाबा साहब ने भी कोई प्लान नहीं बनाया। बुद्ध ने दुख देखा, दुख का कारण देखा, कारण का निवारण देखा, निवारण के मार्ग के लिए चल दिए। ये चार उन्होंने नोबल ट्रुथ कहे कि भाई ये दुनिया में जब भी कोई काम आदमी स्टार्ट करेगा, ये चार सत्य बातें उसको आनी चाहिए कि दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है और निवारण का मार्ग। तो तीन बातें उनको सब जगह मिली। सब लोग जानते थे कि दुख है, दुख का कारण है, कारण का निवारण है, मगर निवारण का रास्ता क्या है, what is the way of इस, इसको खत्म करने का, वो वे नहीं मिलता था, वो वे उन्होंने खुद ढूंढा। और बाबा साहब Ambedkar ये ये बात सारी जानते थे, इसलिए दुख का कारण के निवारण का मार्ग उन्होंने खुद बनाया। कोई प्लान नहीं था। बाबा साहब को खूब डंडे पड़े, खूब लात पड़ी, खूब घूंसे पड़े, खूब पिटाई हुई, सामान फेंक दिया चार पांच पार्टियों ने मिलके।
और खूब जाके वहाँ रोए। क्या तेईस साल के लड़के थे, खूब रोए, ना आगे पीछे ना पिताजी कहाँ बैठे, माता कहाँ बैठी, गरीब आदमी मुश्किल से पढ़ लिख के आया और इतनी भारी बेइज्जती। कहाँ तो राजशाही राजा की नौकरी मिली है, सरकार की नौकरी मिली है और कहाँ कोई पूछता नहीं, कुत्ते जैसी औकात नहीं, तो आदमी रोएगा नहीं तो क्या करेगा। तो ये उनके प्लान में नहीं था। किसी के प्लान में थोड़ी होता है कि वो जाएगा वहाँ जाके बड़ौदा में जाके पिटाई खाएगा या बड़ौदा में जाके बेइज्जती कराएगा, कोई प्लान थोड़ी है। कौन ऐसे प्लान बनाता है कि हम जाएँगे वहाँ बेइज्जती खाएँगे? इसका मतलब प्लान नहीं था उनके पास में। सर्कमटांसेस आते रहे, घटनाएँ घटती रहीं और समझ बढ़ती गई, चीजें आती गई और प्लान ऑटोमेटिक अपने आप बनते चले जाते हैं। जब लगन सच्ची हो और मन सच्चा हो और काम करने की बिल्कुल जज्बा हो और दृढ़ संकल्प आदमी हो, अधिष्ठान हो, बिल्कुल दृढ़ हो और जिसके अंदर ये क्षमता हो कि इसे करके हटूँगा, प्लान उसके ऑटोमेटिक बनते चले जाते हैं। जैसे बुद्ध ने कहा, इस पेड़ के नीचे से तब उठूँगा जब पूरा पूरा ये पता कर लूँगा कि दुख कैसे आता है, कैसे जाता है, शरीर के शरीर में कैसे घुसता है और कैसे बाहर निकलता है, और कैसे शरीर कष्ट में आता है और कैसे शरीर सुख में आता है, तभी हटूँगा यहाँ से। तो अधिष्ठान कर लिया, दृढ़ निश्चय कर लिया, डिटर्मिनेशन कर ली। उस डिटर्मिनेशन से और जितनी नॉलेज पहले थी उससे कामयाबी हो गई, तो लोगों को सिखाया। तो बाबा साहब ने वो अधिष्ठान कर लिया कि अब अपने लोगों का कल्याण करके मानूँगा। तो प्लान बनता चला गया, लोग मिलते चले गए, लोग जुड़ते चले गए, क्योंकि बाबा साहब ने नीयत सच्ची की, क्योंकि बुद्ध की नीयत सच्ची थी, क्योंकि सच्चाई थी, क्योंकि मेहनत करने की पूरी तरह से उन्होंने ठान ली और किसी के ऊपर डिपेंडेंट नहीं, नहीं थे, खुद ही मेहनत करने के लिए आगे आए। ये समण संघ के की पॉइंट हैं जो आपको हमेशा याद रखने हैं कि हम कामयाब कैसे हो सकते हैं। आप खुद कामयाब करोगे तो तो हम कामयाब होंगे, और अगर आप खुद अपने आप को आगे बढ़ के काम करने के लिए नहीं सोचोगे तो कोई आपके साथ नहीं आने वाला। फिर नीयत सच्ची होनी चाहिए, सच्चाई होनी चाहिए, उद्देश्य सच्चा होना चाहिए, और उसके अंदर बहुत सारी बातें नहीं होनी चाहिए। जो बहुत सारी बातें नहीं होनी चाहिए वो बुद्ध ने बताई हैं और वो डॉक्टर Ambedkar ने अप्लाई करी हैं। उनकी मैं सरल भाषा में आपको बता देता हूं, ये बहुत काम की हैं उनके लिए जो ये कहते हैं हमारा तो संघ में अब काम करने का मन नहीं है, हमारा तो मन टूट गया, हमारा तो मन खट्टा हो गया, हमारा तो मन टेढ़ा हो गया, हमारा तो मन उदास हो गया, हमारा तो मन मायूस हो गया। ये जो मन टेढ़े मेढ़े हो जाते हैं, मन उदास हो जाते हैं, मन मायूस हो जाते हैं, मन मर जाते हैं, मन बिक जाते हैं, मन हिल जाते हैं, मन आलस में आ जाते हैं, ये जो समण संघ में जो लोग काम कर रहे हैं, क्योंकि सारे समण संघ के संगी लोग हैं, काम करने वाले कुछ आ रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, कुछ आने वाले हैं। तो जब भी उनका मन मरे तो उनको ये सोचना चाहिए कि उनके मन को चाहिए क्या, वो अपने मन के लिए क्या ढूंढ रहे हैं जो उनका मन मरता है। क्योंकि मन जब मरता है, जब उसको वो मिलता नहीं जो वो चाहिए, या वो मिल जाए जो उसको नहीं चाहिए, दो बातों में मन मरता है। तो ये सोचना चाहिए हर एक व्यक्ति को जो समर संघ में डिटर्मिनेशन के साथ काम कर रहा है, अगर उसका मन कमजोर पड़ता है और मरता है तो वो क्या चाहने आता, वो क्या लेने आए यहाँ पे, या ऐसा क्या हो गया कि जो वो चाहता नहीं था वो मिल गया। तो बुद्ध ने बताया है कि जब ये चीजें लेने आओगे तो मन मर जाएगा।
और बड़ी सिंपल सिंपल करके आपको बता रहा हूँ। वैसे तो उन्होंने बहुत पाली भाषा में बताई है, मगर वो समझ में नहीं आएंगी आपको। अगर आप समण संघ में प्रसिद्धि, प्रशंसा, नाम, चेहरा, सत्कार लेने आए हो, अगर आप समण संघ के अंदर ये सोच के आए हो कि हमको प्रसिद्धि मिलेगी, हमको प्रशंसा मिलेगी, प्रशंसा मिलेगी, हमको नाम मिलेगा, हमको चेहरा मिलेगा, हमको सत्कार मिलेगा, तो फिर आपका मन मरेगा। अगर आप समण संघ में ये सोच के आए हो कि मेरी यहाँ काम वासना पूरी हो जाएगी, यहाँ कोई चेहरा ऐसा है कि जिससे काम वासना का मेरा बात हो सकती है, वो राग में बोलते हैं उसको, मैं सीधे सीधे काम वासना बोल रहा हूं, और वो आपका पूरा नहीं होगा, तो यहां आपका मन मरेगा। अगर आप यहाँ पैसा, जमीन और जायदाद के लिए आए हो, अगर आप ये सोचते हो कि यहाँ बिल्डिंग बना लोगे, यहाँ पैसा बना लोगे, यहाँ पर कोई भवन बनेगा उस पर कब्जा कर लोगे, कोई बुद्ध विहार बनेगा उस पर कब्जा कर लोगे, कोई वाल्मीकि भवन बनेगा उस पर कब्जा कर लोगे, कहीं कोई प्लॉट खरीदा जाएगा समण संघ में तो उसके मठ अधिकारी बन जाओगे, तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ पोजीशन, पद, प्रतिष्ठा या इज्जत के लिए आए हो और आप ये सोचते हो कि पद, पोजीशन, पोजीशन, प्रतिष्ठा या इज्जत यहाँ मिलनी चाहिए, तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ ये सोच के आए हो कि यहाँ बहुत सारे लोग इकट्ठे हो रहे हैं और अब ये काम बहुत बड़े चल रहा है, यहाँ तो बड़े अच्छे अच्छे लोग आ गए और अब मैं यहाँ से मत ले लूंगा, वोट ले लूंगा, अधिकार ले लूंगा, नेता बन जाऊंगा, तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ कोई अपना ईगो सेटिस्फेक्शन के लिए आए हो, अगर आपका कोई अहम है, अहम की संतुष्टि के लिए आए हो, किसी तरह से आप अपने अंदर जो आपके अंदर आग लगी हुई है उसको ठंडा करने के लिए आए हो, अहम आपके अंदर है, ईगो है आपके अंदर, और आप चाहते हो कि उस ईगो यहाँ संतुष्ट हो जाए, सेटिस्फाइड हो जाए, तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ कोई संबंध स्थापित करने आए हो कि भाई हमारा संबंध स्थापित हो जाए और काम निकालने के लिए या हमारी सिफारिश हो जाए या हमें फायदा हो जाए, तो आपका मन मर जाएगा। संबंध स्थापित करने वाले बहुत लोग आए और बहुत चले गए यहाँ से। अगर आप यहाँ इसलिए आए हो कि आपकी यहाँ कोई व्यापारिक जरूरत पूरी हो जाए, कोई यहाँ बीमा मिल जाए, कोई पॉलिसी मिल जाए, कोई जो एल एम एल जैसी कंपनियां होती हैं जो चेन में चलती हैं वैसे कोई कस्टमर मिल जाए, उनको हम पटा लें, ऐसा कुछ हो जाए, तो यहाँ से कई लोग जा चुके हैं, तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ संघ घात के लिए आए हो या विध्वंस के लिए आए हो तो आपका मन मर जाएगा। अगर आप यहाँ कोई जासूसी करने आए हो या सूचनाएं बेचने आए हो या किसी के दलाल हो या कोई विरोधी पार्टी के हो, तो आपका यहाँ मन मर जाएगा। और अगर आप यहाँ प्रतिरोध की भावना से आए हो, कोई प्रतिशोध लेने आए हो, किसी के प्रतिरोध में काम कर रहे हो, किसी संगठन में पहले काम करते हो और फिर आपने सोचा कि अब मैं उस संगठन को दिखाना है, उस व्यक्ति को दिखाना है, मैं यहाँ काम करूंगा, मेरा ज्यादा होगा, तो आपका मन मर जाएगा। इनमें से एक बात है, दो बात है या सारी बात है, कोई सी भी हो सकती है। अगर इनमें से कोई भी बात है तो समण संघ में आपका मन नहीं लगेगा, आपका मन मर जाएगा।
इसलिए मन मरता है क्योंकि बुद्ध जैसे व्यक्ति ने इस सारी बातें अपने समण संघ के अंदर देखी और बताई कि इनसे बच के रहना भाई। यहाँ ये बातें लेने आओगे तो आप काम नहीं कर पाओगे, आपका भी नुकसान होगा, आपके परिवार का नुकसान भी होगा, समण संघ का भी नुकसान होगा। तो यहाँ सिर्फ़ एक काम है समण संघ में कि आप देने के आए हो, और यहाँ जो लिया जाता है सिर्फ़ काम लिया जाता है, कार्य, यहाँ पैसा नहीं लिया जाता। संघ के अंदर पैसे की आवश्यकता नहीं होती, यहाँ सिर्फ़ काम लिया जाता है। अगर काम करने की क्षमता है और काम करना चाहते हो और काम करने में आपको कोई ऐतराज नहीं है, और जो मैंने सारे पॉइंट बताए हैं लेने वाले इनमें से कोई नहीं है, तो दुनिया की कोई ताकत नहीं जो आपको रोक दे। और इनमें से कोई बीमारी भी अगर आपके पास है तो दुनिया की कोई ताकत नहीं जो आपको आपका विनाश होने से, आपका बेड़ा गर्क होने से बचा ले। छोटी छोटी बात भी बहुत बड़ी बन जाती है संघ के अंदर। एक छोटा काम गलत करोगे, उसको छुपाने के लिए इतनी लंबी चैन बन जाएगी कि अनंत वो आपको खत्म कर देगी। बहुत लोग खत्म हो गए इस चक्कर में कि छोटी सी गलती की और वो गलती इतनी बड़ी हो गई, क्योंकि संघ बर्दाश्त नहीं करता। संघ के अंदर किसी भी हालत में बर्दाश्त करने की क्षमता नहीं है, क्योंकि संघ अगर किसी एक व्यक्ति की गलती को बर्दाश्त करेगा तो दूसरे का रास्ता खुल जाएगा, और अगर रास्ता खुल गया तो सारा संघ उसमें बर्बाद हो जाएगा। इसलिए संघ अपने सारे रास्ते बंद करके रखता है जिनसे वो बर्बाद हो। इसलिए यहाँ जब कोई प्रशंसा करता है, खासतौर से जैसे कनाडा के हमारे सर ओसोराजी ने प्रशंसा की, तो मैं ये सोच रहा था कि उन्होंने एक भी आलोचना नहीं की है। तो हमें आलोचनाएँ स्वीकार करनी चाहिए, हमें आलोचनाएँ चाहिए, क्योंकि हम आलोचनाओं के ज्यादा मोहताज हैं। हमको आलोचनाएँ मिलेंगी तो हम उस छेद को, उस दरवाजे को बंद कर देंगे जो समण संघों को आगे घातक सिद्ध होगा। इसलिए प्रशंसा से हम प्रसन्न नहीं होते। प्रशंसा अच्छी बात है, होनी चाहिए, मगर अगर प्रशंसा आपको मिलती है तो ये समझ लेना कि आपको काम डबल करना है अब, क्योंकि प्रशंसा वो चीज होती है, प्रसिद्धि वो चीज होती है जिसका कोई भी साहिल नहीं होता। कैसे? जैसे प्रशंसा का जो समुद्र होता है उसका कोई किनारा नहीं होता। एक बार जो प्रशंसा में, प्रसिद्धि में आदमी उतर जाता है, फिर मौत ही आती है, उसका कोई किनारा नहीं होता। इसीलिए आपने देखा होगा कि जितने भी सेलिब्रिटीज होते हैं, जितने भी प्रशंसा वाले होते हैं, और जितने भी आप नेता है, नेता से समझोगे आप, क्योंकि राजनीतिक लोगों को ज्यादा सिखाया जाता है। राजनीतिक लोग जब एक बार गद्दी से उतर जाते हैं तो बेचारे लोगों से मिलना भी बंद कर देते हैं, क्योंकि उनको जी हजूरी, प्रशंसा और प्रसिद्धि और पद में बड़ा मजा आता है और वो उनके पास रहता नहीं, तो उनको लगता है उनकी जिंदगी बेकार हो गई। सरकारी अफसर जो बहुत बड़े ओहदे पर होता है, जिसको साफ साफ कहने की आदत पड़ी होती है, जैसे ही वो रिटायरमेंट होता है छह महीने बाद ही मरना शुरू हो जाता है, और दो साल के अंदर अधिकतर सरकारी अफसर मर जाते हैं। ऐसे लोग जो अहम पाल के और वहम पाल के रखते हैं। ये जितनी भी सेलिब्रिटीज हैं या प्रसिद्धि हैं या पावर वाले लोग हैं, ये खत्म हो जाते हैं सारे सारे अपनी प्रसिद्धि, पावर, प्रतिष्ठा में। इसलिए अगर आपकी तारीफ कोई करे तो इसका मतलब काम हमारा ठीक है, मगर अगर तारीफ कर दिया किसी ने तो तारीफ स्वीकार है, मगर काम डबल कर देना भाई। तो उस तारीफ के चक्कर में सो मत जाना कि अब तो हमारा काम हो गया।
सबको अच्छा लगा है और अब तो हमें कोई बात नहीं, अब तो हमारा बेड़ा पार हो गया, कोई बेड़ा पार नहीं हुआ है। जब तक सारे अधिकार वापस नहीं आते और जब तक जो अधिकार बाबा साहब दे नहीं पाए वो अधिकार जुड़ नहीं जाते, और जब तक हर एक बच्चा अकेला सड़क पर चलता है और उसको इक्वलिटी का एहसास नहीं होता, हमारा काम खत्म नहीं हो सकता। इसलिए हर आदमी अपने आप को गलाने के लिए और अपने आप को आगे बढ़ काम करने के लिए तैयार रहे कि बढ़ बढ़ के और चढ़ चढ़ के काम करे, क्योंकि ये अधिकार इतनी आसानी से वापस नहीं मिलेंगे। जिन्होंने अधिकार हमारे लिए हैं उनका काम है अधिकार ले लेने का, और ये एक नेचुरल फाइट होती है, एक ये प्राकृतिक लड़ाई है। इसको बुरा नहीं मानना चाहिए, इसको ये नहीं कहना चाहिए हमारे सारे अधिकार वो ले गया, हमारे सारे अधिकार ये ले गया, ऐसा नहीं कहना चाहिए। हमको लड़ना चाहिए, युद्ध की तैयारी करनी चाहिए, क्योंकि अधिकारों के लिए तो लगातार 24 घंटे 365 दिन और जीवन जीवन पर्यंत युद्ध लगे रहेगा। जैसे ही मौका लगेगा कोई आपका अधिकार ले जाएगा, और जैसे ही मौका आपका लगेगा आप अपना अधिकार वापस ले आएँगे। तो ये तो टग ऑफ वार है, ये तो लड़ाई लगातार चलती रहेगी। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके बच्चे कम से कम काम करें, उनको ज्यादा ज्यादा आराम हो, इसकी लड़ाई है। इसलिए इस लड़ाई में जो कि बाबा साहब ने अब इसको सरल कर दिया है। क्यों सरल कर दिया है? बाबा साहब ने यह कह दिया है कि आपको बंदूक नहीं उठानी है, आपको भाला नहीं उठाना है, आपको डंडा नहीं उठाना है, आपको चाकू नहीं उठाना है, आपको गाली नहीं बकनी है, आपको मैदान में नहीं आना है, आपको कुछ नहीं करना है। मैं लड़ाई बहुत सरल करके जा रहा हूं, आपको सिर्फ इकट्ठा होना है, सिर्फ इकट्ठा होना है, और इकट्ठे होने के अलावा कोई काम नहीं करना है, बस ये काम है। अगर आप इकट्ठे हो गए तो बाबा साहब ने सड़क बड़ी चिकनी बना रखी है, आपकी गाड़ी 200-300 की स्पीड से दौड़ेगी। क्या अमेरिका में गाड़ियां दौड़ती होंगी जो आपके यहाँ दौड़ेगी? इसलिए इकट्ठा होने का काम सबसे इंपॉर्टेंट है। ये काम समझ में नहीं आता। जब छगेंद्र कुमार कहते हैं और सतीनाथ चौधरी कहते हैं कि कोई, कोई काम बताओ, तो उनको काम बता रहे हैं भाई इकट्ठा करो। अभी ओसुराज सर ने बताया कि भाई इकट्ठा करने का काम यहाँ भी बड़ा मुश्किल है, यहाँ भी हजारों की फैमिलियां हैं और तीस हजार फैमिली तो हमारी अकेली उसमें यूके के अंदर हैं। और बहल सर ने भी एक बार बताया था कि इतने सारे लोग रहते हैं और जुड़ते नहीं हैं। कितना मुश्किल काम है कि पांच एनआरआई जुड़े हुए हैं और वो इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, मगर ये काम इतना मुश्किल भी नहीं है। इसलिए मुश्किल नहीं है क्योंकि ये काम पहले हो चुका है। अगर लगन सच्ची हो और मन सच्चा हो और इनमें से एक बीमारी ना हो जो मैंने बताई है, तो दुनिया में कोई ताकत नहीं कि आपका काम रोक दे। और दुनिया में से एक, अगर इनमें से एक भी बीमारी आपके अंदर है तो दुनिया कोई ताकत नहीं कि आदमी को आपसे जोड़ दे, क्योंकि एक सुपर नेचुरल पावर जो बॉडी के अंदर, माइंड के अंदर होती है, वो आदमी के रिफ्लेक्शन से ये पता कर लेती है कि ये आदमी सच्चा है या नहीं है। उसकी बातों से जो आवाज निकलती है, उसकी जो वाइब्रेशन होती है, उससे ये पता चल जाता है कि ये दिल से बोल रहा है या दिमाग से बोल रहा है, ये ब्रेन से बोल रहा है या माइंड से बोल रहा है। जो मन से बोलता है उसकी आवाज में खनक अलग होती है, लोग जुड़ते चले जाते हैं।
और जो सोच सोच के बोलता है वो कह रहा है कोई मतलब की बात होगी, अभी तो ये सोच ही रहा है बेचारा, क्योंकि मन से बोलेगा तो शब्द कैसे टेढ़े मेढ़े हो, वो निकल के आते हैं तो आवाज सच्ची आती है निकल के। यही कारण था कि महापुरुष कामयाब होते थे, क्योंकि वो पहले मन से सच्चे होते थे, फिर वो लोगों का भला करने निकलते थे। जैसे छोटा बच्चा होता है, जो एक साल से छोटा बच्चा होता है, वो बोलता नहीं है, मगर हर एक आदमी उसकी तरफ खिंचा चला जाता है। वो क्या किसी को ये कह रहा है कि ये समण संघ है, वो क्या किसी को समण संघ के बारे में कुछ बता रहा है? बेचारा बोल नहीं सकता, एक साल का बच्चा कुछ नहीं कर सकता, एक साल से छोटा बच्चा, और फिर भी हर आदमी कहता है इसको खिलाऊंगा, इसको गोद में लूंगा, इसको पप्पी करूंगा, इसको प्यार करूंगा, इसका गलत, और खामे का उससे बातें करता है, वो कोई जवाब नहीं देता, फिर भी उससे बात करता है। क्यों करता है? क्योंकि वो मन का सच्चा होता है, उसके अंदर कोई करप्शन नहीं होता, इसलिए ऐसे व्यक्ति ऐसे बच्चे की तरफ खिंचे चले जाते हैं सारे। वही महापुरुषों में कमाल रहा है। इसलिए अपने आप को वैसा बनाने की कोशिश करें। और ये जो प्रसिद्धि है, प्रशंसा है, नाम है, चेहरा है, सत्कार है, काम वासना है, पैसा, जमीन, जायदाद, पोजीशन, पद, प्रतिष्ठा, इज्जत, मत, वोट, अधिकार, नेता, ईगो, अहम, संबंध स्थापना, सिफारिश, काम निकालना, बीमा, पॉलिसी, सेल, संगठन घात, जासूसी, प्रतिरोध, प्रतिशोध, ये सारी बीमारियां तुरंत छोड़ देनी चाहिए और मन को सच्चा कर लेना चाहिए। आपका काम बना हुआ है, दुनिया की कोई ताकत आपके काम को रोक नहीं सकती। इसलिए हमें जुड़ना है और जोड़ना है और अपने मन को सच्चा रख के काम करना है। कोई गलती हो जाए तो तुरंत उस गलती को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, गलती हो गई, जितनी जल्दी एक्सेप्ट कर लेंगे उतनी जल्दी इस बीमारी से छुटकारा हो जाएगा। और जितनी देर तक इस गलती को अपने पास रखेंगे या जो गलत काम किया उसको अपने पास रखेंगे, उतनी देर तक वो आपसे और गलत काम कराता रहेगा, और अंत वो इतने गलत काम करा देगा आपसे कि आप उसके गड्ढे में धंसते चले जाओगे, फिर वापस आने की संभावना बचेगी नहीं। इसलिए जुड़ना है, जोड़ना है, सच्चे रहना है, महापुरुष चलना है, ये हमारा काम है, यही काम हमें करना है। जिनको अभी तक ये काम नहीं लगता है कि जुड़ना जोड़ना काम है और वो कोई दूसरा काम करना चाहते हैं, तो मेरा उनसे एक सुझाव है कि जो दूसरा काम वो करते हैं, अगर उसमें आपको लोगों की आवश्यकता नहीं है तो हमें जरूर बताएं, समण संघ को जरूर बताएं, क्योंकि हम तो बहुत मेहनत कर रहे हैं लोगों को इकट्ठा करने में, जोड़ने में। अगर कोई ऐसी तरकीब मिल जाती है कि हमारा बेड़ा पार हो जाए और आदमी इकट्ठे ना करने पड़े तो हमें बताएं, वो ज्यादा आसान काम रहेगा, तो वो जल्दी हो जाएगा। इसलिए हमें जुड़ने जोड़ने के अंदर तीन बातें ध्यान रखनी है। एक तो समण संघ पैसे नहीं लेता साधारण लोगों से, पब्लिक से, और ना ही कभी जिंदगी में पैसे लेगा, और अब उनतीस लाख संगठनों को भी कभी पैसे नहीं देगा। क्यों नहीं देगा? क्योंकि पैसे देने से वो संगठन इकट्ठे नहीं हो पा रहे। पहला का। दूसरी बात यह है कि यहाँ कोई नेता नहीं होता, जिंदगी में कभी नेता यहाँ होगा नहीं। जिसको नेता बनना है वो समण संघ से निकले और संगठनों में चला जाए, समण संघ से निकले और जाके नेता बन जाए, यहाँ नेताओं की आवश्यकता नहीं है। और तीसरी जो सबसे अहम बात है कि यहाँ पर ना मंच है ना माला है, यहाँ बिल्कुल इक्विलिटी है, और यहाँ किसी भी हालत में कभी भी कभी भी जो व्यक्ति है उसके सारे अधिकार सुरक्षित हैं, क्योंकि वो पैदाइशी समण संघी है, इसलिए यहाँ कोई व्यक्ति किसी को गेट आउट नहीं बोल सकता। बोलेगा तो सिर्फ संघ बोलेगा, ये उनका जन्मजात अधिकार है। इस अधिकार का इस्तेमाल करना चाहिए और यहाँ बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना चाहिए और ये सुरक्षित भी है। ये काम अगर हम कर देंगे तो हम बहुत जल्दी अपने दुखों से मुक्ति हो जाएगी हमारी, पालेंगे, वरना तो संघर्ष बहुत करना पड़ेगा और इसके लिए तैयार तैयार हो जाएं। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammam saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.